विश्रू भर में चल रहे तनावों और अपने पड़ोसी देशों के साथ चल रहे टकरावों के बीच भारत अपने डिफेंस सेक्टर को कई तरह से मजबूत करने में लगा है बीते कुछ सालों में उसने अपनी रक्षा व्यवस्ता मजबूत करने के साथ ही डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए भी काफी प्रयास किये हैं सरकार ने डिफेंस सेक्टर में प्राइविट कंपनियों और स्टार्ट अप के लिए भी रास्ते खोले हैं और इनके बहतरीन नतीजे भी दिख रहे हैं 2023-2024 में डिफेंस एक्सपोर्ट काफी बढ़ा है और 2024-25 में भी शांगदार बढ़त दिख रही है अब भारत अपनी सेनाओं को बहतरीन हत्यार और सेन उपकरण से मजबूत करने की तयारी में है इसके तहित भारत सरकार अगले साल नौसेना में 12 नय वार्शिप यानि युद्धपोर्ट शामिल करने की तयारी में है ये कदम भारती नौसेना की ततपरता और हिंद महासागर प्षित्र में प्रभुत्तो बढ़ाने की रड़निती का हिस्सा है हाल की रिपोर्ट और पिछली घोष्णाओं से संकेत मिलता है कि नौसेना को अगले 12 महीनों में एक देस्ट्रॉयर या विधवनसक एक पड़ुबी और तीन सर्वे जहाज सहित कुल 12 जहाज मिलेंगे नौसेना को मिलने वाला डेस्ट्रॉयर उननत हतियारों से लैस है इन हतियारों में सतैसे हवा में मार करने वाली मिसाइले और लंबी दूरी की क्रूज मिसाइले शामिल है इसके अलावा दुश्मन की नजर से छिपने वाली पंडुबियां भी नौसेना को मिलेंगी यदि नौसेना को मिलने वाले इन 12 युद्रपोतों की डिलिवरी समय पर हो जाती है तो इससे कम समय में नौसेना की ताकत में बढ़त होगी और हिंद महासागर क्षित्र में भारत की समुद्री उपस्नती मजबूत होगी इसके साथ ही भारती सेना के टैंक में भी बदलाव किये जाने की तयारी है सेना के T-72 टैंक को बदल कर उनकी जगह 1700 से अधिक फ्यूचर रेडी कॉमबेट वहिकल तैनात किये जाएंगे खास बात ये भी है कि ये हतियार 60% स्वदेशी होगे वाइब सेना के फाइटर जेट्स को भी आदिनिक एरो इंजिन से लैस किये जाने की तयारी है एक खास बात ये भी है कि भारती सेना के इन हतियारों को लेकर भारत का इस बात पर भी काफी जादा जोर है कि इनका जादा से जादा हिस्सा स्वदेशी निर्मित हो इससे हत्यारों की मरमच जैसे कामों के लिए दूसरे देश पर निर्भर महीं होना पड़ेगा कर दोसरे जाद हो